अठाइस मार्च दोहजार शत्रा प्राते आठ बजकर 27 मिंट से चैत्र शुकल प्रतिवदा प्रारम हो जाएगी अब क्यांगे दातिमाराज घटिस्तापना कब करें घटिस्तापना करना खेतरी बीजना अखंड जोद जलाना के लिए प्राते काल विरिशव लगन याठ बजकर 42 मिंट से लेकर सारी 10 बजे का जो समय है वो बड़ा ठीक समय है इस समय आप घटिस्तापना कर सकते हैं आप केंगे दातिमाराज सरोत्तम घटिस्तापना का मौरत क यानि 12 बजकर 9 मिंट से लेकर 12 सताउन का जो समय है 12 बजकर 9 मिंट से 12 बजकर 9 मिंट से 12 से 17 पल यह है 12 बजकर 9 मिंट पर आप घटिस्तापना कर सकते हैं लाब का चोगडिया है 12 बजकर 9 मिंट से लेकर 12 बजकर 26 मिनट तक और अमृतिका चोगडिया है 12 27 से लेकर 12 सताउन तक यह अध्भुद समय है इसलिए सरोत्तम घटिस्तापना का समय है 12 बजकर 9 मिंट 12 सेकेंड पर दिल्ली वाले घटिस्तापना कब करें तो 12 बज़कर 2 मिन्ट से लेकर 12 बज़कर 50 मिन्ट के बीच दिल्ली वाले घटिस्तापना करतें उनके लिए बढ़ा अच्छा रहेगा मुंबाई वाले घट सापना 12 बज़कर 19 मिन चार मिन चार बज़कर 15 मिन का समय उनके लिए घटरी बीज़ना अखंट जोंद जोलाना के लिए अच्छा माना उनके लिए जमुख जम्मुवाले बारा बज़कर 11 मिन्ट से लेकर एक बज़े दोपर एक बज़े के बीच में घटिस्तापना करेंगे तो उनके लिए अच्छा रहेगा और शिमला में घटिस्तापना बारा बज़कर 12 मिन्ट से लेकर एक बज़कर एक मिन्ट के बीच में घटिस्तापना होती एक बज़कर आठ मिन्ट के बीच में गांधी नगर में इदी घटिस्तापना करेंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा और लखनों की घटिस्तापना 11.47 से लेकर 12.35 का समय है बोपाल में घटिस्तापना का समय रहेगा 12.00 बज़कर 12.40 मिन्ट तक और देराय दून दून में घ घटिस्तापना 11.49 से लेकर 12.47 का समय रहेगा घटिस्तापना के लिए राइपूर चतिस गट में घटिस्तापना 11.44 से लेकर 12.32 तक और राजी की घटिस्तापना 11.29 से लेकर 12.18 तक यह सब अभी जीत मूर्थ है ध्यान रहे कि इस सब अभी जीत मूर्थ है पत्ना में करें 12-49 के बीच में करें तो बड़ा अच्छा रहा है और हैदराबाद में घट सापना 11-57 से लेकर 12-45 के बीच में घट सापना करें खेद्री बीजें अखन जोच जलाए और माई के पूजा अरातना का करें तो आपका कल्यान अगर आपका जीवत खुश्यों से भर जाएग